Hey guys, welcome to our YouTube channel. आज की इस वीडियो में दोस्तों हम six plus six coil high speed ceiling fan का complete winding data जानेंगे। ये winding data दोस्तों मैं एल्यूमिनियम और कॉपर दोनों वायर्स के साथ मैं आपको साथ शेयर करूंगा। अगर आप फ़ैन को हैंड से रिवाइंडिंग करते हो या फिर वाइंडिंग मशीन से करते हो तो उसके लिए भी अलग-अलग डाटा आपके साथ में शेयर करने वाला हूँ। दोस्तों इस फ़ैन की वाइंडिंग के लिए हम यहाँ पर 34, 35 एंड 36 गेज इस्तेमाल करेंगे, जिसमें तो दोस्तों 34 होगा एल्यूमिनियम के लिए और 35 और 36 का डाटा मैं आपको Copper वायर के साथ में दूंगा। यहाँ पर दोस्तों सबसे ज़्यादा इस फ़ैन की वाइंडिंग 35 Copper वायर के साथ में की जाती है। यहाँ पर दोस्तों फ़ैन का winding data जानने से पहले हम सबसे पहले जान लेते हैं फ़ैन की थोड़ी सी बेसिक इन्फॉर्मेशन, जिसमें फ़ैन और स्टेटर की जानकारी इंक्लूड है। यहाँ पर दोस्तों जो स्टेटर है ये जो डिस्प्ले पर आप देख पा रहे हो हमारे High Speed Ceiling Fan का। यहाँ पर दोस्तों इस High Speed Ceiling Fan का जो वर्किंग प्रोसेस है वो सिंगल फेज 220 वोल्ट एसी का है। यहाँ पर दोस्तों इसके अंदर टोटल 24 स्लॉट है जो ये आप खांचे देख पा रहे हो, जिसमें starting के आपके टोटल 12 स्लॉट हैं और टोटल 12 स्लॉट हैं आपके Running के। बड़े स्लॉट आपके starting के हैं और छोटे स्लॉट आपके Running कॉइल के हैं। जैसा कि दोस्तों मैं मार्क करके आपको डिस्प्ले पर दिखा रहा हूँ, starting के slots compare to running slots के बड़े होते हैं और starting के स्लॉट्स आपके छोटे होते हैं। यहाँ पर दोस्तों प्राइमरी पहले आपको starting कॉइल्स इंस्टॉल करने हैं। यहाँ पर दोस्तों स्टेटर की थिकनेस अगर जाने तो हम दोस्तों जो स्टेटर की मोटाई है वो तकरीबन दोस्तों 0.6 इंचेस है। इसी साइज़ को अगर कन्वर्ट किया जाए एम एम में तो वो तकरीबन 15 एम एम होगी। अगर आपका स्टेटर साइज़ इससे ज़्यादा है या फिर कम है तो आप वीडियो में दिया गया डाटा इस्तेमाल कर सकते हैं बेफिक्र होकर। यहाँ से और यहाँ तक की दूरी अगर जानी जाए तो उसे बोलते हैं हम ओडी, यानी कि आउटर डायर। वो तकरीबन 4 इंचेस का है, यानी कि तकरीबन 100 एम एम। अब वहीं पर दोस्तों इस स्टेटर की राउंडनेस की बात की जाए ओडी के अंदर स्टेटर की टोटल राउंडनेस आउटर डायर, तो वो तकरीबन दोस्तों 13 इंचेस है। अब इस 13 इंचेस के साइज़ को अगर एम एम में कन्वर्ट करें तो वो तकरीबन 330 एम एम होगा। अब यहाँ पर दोस्तों हम बात करते हैं फ़ैन के आरपीएम की। जो फ़ैन का आरपीएम है राउंड पर मिनट वो तकरीबन 960 है और यह आरपीएम नीचे से देखने पर क्लॉकवाइज होगा। कैपेसिटर 3.15 एमएफडी का है और इसमें 7 नंबर पीवी सीट का इस्तेमाल किया जाएगा। अब जानते हैं दोस्तों complete winding data, और ये winding data है आपके हैंड रिवाइंडिंग के लिए, अगर हाथ से वाइंडिंग करते हो। यहाँ पर दोस्तों सबसे पहला winding data आता है आपका 34 नंबर एल्यूमिनियम वायर के साथ में, जो कि हैंड वाइंडिंग के लिए है। अगर आप इस फ़ैन को एल्यूमिनियम वायर के साथ में और हाथ से रिवाइंडिंग करना चाहें तो ये winding data आप इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों आपको S W G, coil distance, coil turns, coil pitch वगैरह सभी इस डाटा के अंदर कंप्लीट इंक्लूड किया गया है। यहाँ पर दोस्तों डाटा में चेंजिंग तो कुछ खास नहीं होती, सिर्फ चेंजिंग होगी तो टर्न्स और वायर को लेकर। अब दोस्तों जो नेक्स्ट हमारा winding data है वो आता है 35 Copper वायर के साथ में, 35 नंबर Copper वायर के साथ में ये winding data सबसे ज़्यादा इस्तेमाल में लिया जाता है। अगर आप Copper वायर से हैंड वाइंडिंग करना चाहते हो तो ये डाटा इस्तेमाल कर सकते हो। दोस्तों इस winding data में और पहले winding data में सिर्फ गेज और टर्न्स का चेंजिंग किया गया है। लास्टली आपका winding data आता है हैंड वाइंडिंग के लिए 36 नंबर Copper वायर के साथ में। दोस्तों इस डाटा को आप 35 नंबर वायर की जगह डाल सकते हो अगर आपके पास में नहीं है, लेकिन दोस्तों इससे ज़्यादा बेहतर आपका 35 नंबर वायर रहेगा। दोस्तों ये था, था हैंड वाइंडिंग के लिए। अब ये जो winding data यहाँ से आगे आएगा ये आता है आपकी ceiling fan winding machine के लिए। अगर मशीन से रिवाइंडिंग करते हो तो जो मैं आपको डाटा अब दूंगा ये आपको इस्तेमाल करना है। सबसे पहला आता है 34 नंबर Aluminum वायर के साथ में। यहाँ पर starting और Running में दोनों में 34 नंबर Aluminum वायर इस्तेमाल करना है। starting में 520 टर्न और Running में 570 टर्निंग करनी है। ये तो हो गया 34 नंबर Aluminum वायर के साथ में। सेकंड आता है 35 नंबर Copper वायर के साथ में, जो कि दोस्तों कंपनी बेस्ड winding data है, जिसमें दोस्तों Running और starting में 35 नंबर वायर इस्तेमाल करना है। starting में 500 टर्न और Running में आपको 550 टर्निंग करनी है। अब दोस्तों अगर आप पास 35 नहीं है तो आप 36 भी डाल सकते हो अगर ओरिजिनल वायर है तो। तो यहाँ पर दोस्तों आपको Running और starting में दोनों में 36 इस्तेमाल करना है वायर और कॉइल टर्न्स 520 और 570 करनी है। इस डाटा को सेव करने के लिए आप स्क्रीनशॉट बना सकते हो और डिस्क्रिप्शन में भी ये complete डाटा इंक्लूड किया गया है। I hope you guys ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को कर देना लाइक, आगे देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना और सबसे पहले नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल नोटिफिकेशन को प्रेस करना। और दोस्तों वीडियो कुछ ज़्यादा ही पसंद आएगा तो आपसे रिक्वेस्ट है हमें फेसबुक और इंस्टाग्राम पर ज़रूर से फॉलो करें, क्योंकि वहाँ भी आपके लिए नॉलेज के लिए बहुत सारे क्वेश्चंस, वीडियोस, फोटोज़ मिलते रहेंगे। डिस्क्रिप्शन लिंक में दिया गया है। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए अपडेट साथ। Thank you so much.